अब ऐसे में किन Levels पर ध्यान देना है? वीरू गुड मॉर्निंग। इनफैक्ट मैं एक डेटा पॉइंट पढ़ रही थी और I am sure हमारी टीम वो ग्राफिक बनाकर तैयार भी रखेगी कि ये 20, 21, 23 दिसंबर के आसपास पिछले तीन चार सालों में 2020 से मार्केट अच्छा खासा गिरावट का एक सेशन दिखा देता है। 2020 में करीब साढ़े सवा तीन परसेंट इक्कीस दिसंबर को टूटे थे। 20 दिसंबर 21 में दो परसेंट गिरा था Nifty. 23 दिसंबर 2022 में डेढ़ परसेंट गिरा था और 20 दिसंबर यानी कि कल 2023 लगभग डेढ़ परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली थी। वैसे अगर आप देखें तो हमारा फॉल सबसे कम है कल वाला, पिछले कुछ तीन चार सालों की अगर आप कंपेयर करें। लेकिन आज क्या सिचुएशन पर आप मार्केट को देखना चाहेंगे कि कॉन्फिडेंटली फिर ट्रेड के लिए उतरे?
Harshita good morning Neeraj ji good morning. देखिए ये तिथि विशेषांक जो आपने भी प्रस्तुत किया इसको लेकर तो मैं बहुत अनुमान मेरा कुछ है नहीं कि हिस्टोरिकली इस इस, इस दिन पे क्या क्या हुआ था।
कोइंसिडेंस है।
हाँ हाँ बस हो सकता है, पर मैंने चार्टिकली इसको रीड नहीं किया। देखिए हर्षिता, ये हम चार पाँच दिन से नीरज जी और मैं बात भी कर रहे थे इनफैक्ट कि और आशीष भी थी उस डिस्कशन में कि हम एवरेज से बहुत दूर हैं, किसी ना किसी दिन अगले तीन चार दिन में हम आएंगे और अपने एवरेजेस को छुएंगे। मैंने कल जब नीरज जी से कल गुफ्तगू हो रही थी पौने दो बजे और आपसे भी जब बात की थी दो बजे, बिना डेटा देखे सिर्फ चार्टिकली जो कमेंट किया था और जो स्टॉप लॉस रखा था it was two one two nine zero, इक्कीस दो सौ नब्बे के नीचे काट दीजिए सब कुछ। पहली चीज़ ये थी, उस वक्त कोई डेटा नहीं देखा था कि पुट राइटिंग कहाँ हो रही है, फिर कॉल राइटिंग कहाँ हो रही है, फिर क्या होगा क्या नहीं होगा। That was a blind call कि हाँ हमें इस लेवल के नीचे सब कुछ काट देना है लॉन्ग कॉल। अब आज के सेशन में हमारे पास, जैसे कि नीरज जी ने कहा ना, बिल्कुल सही कहा, I mean कोई नोन रीजन नहीं है। इवन that जो जो स्टैट्स होते हैं ना हर्षदा, वो भी हमारे पास सपोर्टिव नहीं है इस सेल ऑफ के पीछे। पहले मैं स्टैट्स पे आता हूं क्योंकि आज एक्सपायरी डे है तो हमें जोन्स को डिसाइड करना पड़ेगा। कल की कैश मार्केट में एफआईएस की तरफ से अगर आप देखें हर्षदा, करीब करीब तेरह सौ बत्तीस करोड़ रुपए की सेलिंग थी और डीआईएस की करीब करीब सैंतालीस सौ चौवन करोड़ रुपए की बाइंग। मतलब जितना कैश अवेलेबल था मार्केट में, शायद ये होना नहीं चाहिए था, बट हुआ। और अगर आप एफआईएस को इंडेक्स को देखें तो लोअर Levels पे उन्होंने करीब सोलह सौ उनतालीस करोड़ रुपए का इंडेक्स बाय किया, सत्रह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग किए, स्टॉक फ्यूचर्स पैंसठ सौ करोड़ रुपए का बाय किया, इंडेक्स ऑप्शंस को आप एनालाइज नहीं कर सकते। और आप एफआईएस के नेट लॉन्ग की फिगर देखिए हर्षदा, ये एक और जंप लेके अप्रॉक्सीमेटली कल पैंसठ हज़ार थी, अब ये करीब पचासी हज़ार पहुंच गई है। सो हमारे पास इस सेल ऑफ के पीछे का जो सपोर्टिव डेटा था वो नहीं है। बस <clears throat> option writers ने ग्रिप ले ली है, कुछ साइकोलॉजिकल Levels हैं, उसको ध्यान रखिएगा। <clears throat> Harshada, मैं बहुत इमीडिएटली इस Trading Session में जंप नहीं करना चाहूंगा। मैंने कल भी कहा था कि मैं शॉर्ट तुरंत नहीं करूंगा। अब लेवल की बात करते हैं जिसके नीचे वीकनेस परसिस्ट करेगी। <clears throat> एक बार कॉल्स की स्ट्राइक्स लेके आइएगा। <clears throat> और हर्षदा, कल सबसे स्ट्रांग कॉल राइटिंग जिस स्ट्राइक पे हुई है वो है इक्कीस दो सौ, इक्कीस तीन सौ, इक्कीस चार सौ, इक्कीस पाँच सौ। इन स्ट्राइक्स में सबसे सिवियर कॉल राइटिंग हुई है। 200 पे छियासठ लाख, 300 पे करीब 78 लाख। नीचे पुट राइटर्स ने एग्जिट किया है, बट स्टिल दैट इक्कीस हजार की जो पुट है वो चौरासी लाख का आउटस्टैंडिंग ओआई होल्ड करती है। पिरामिड्स में आपको क्लियरली दिखेगा कि इक्कीस दो सौ के ऊपर कल के सेल ऑफ के बाद जब आपने टेन डीमा को छुआ तो इक्कीस दो सौ के सारे कॉल राइटर्स ने ग्रिप ली और for the day, for the expiry day इक्कीस हजार की पुट एक डिसाइसिव ओआई होल्ड करती है। Approach क्या रहेगी? Approach ये रहेगी, Levels लिखाइए स्क्रीन पर। देखिए इक्कीस दो सौ तीस और इक्कीस दो सौ नवासी, इसके नीचे वीकनेस परसिस्ट करेगी। आप ट्रेड ले सकते हैं, सेल का ट्रेड ले सकते हैं, सेल ऑन राइस का ट्रेड ले सकते हैं, बट याद रखिएगा ओनली बिलो 230। इसके ऊपर न्यूट्रल हो जाइएगा या फिर हम बाय के बारे में सोचेंगे, बट वो हम तब सोचेंगे जब हमारे पास स्टैट्स होगा। एज ऑफ now मेरे पास वो स्टैट्स नहीं है, बट वीकनेस परसिस्ट करेगी 230। अगर आपके पास कल की शॉर्ट है या फिर शॉर्ट किया है आपने सेल ऑन राइस इस लेवल के नीचे, तो याद रखिएगा base one, that base one इक्कीस हजार तीस, बीस नौ सौ इक्यानवे, यहां पे जरूर कवर कीजिएगा। यहां से पुल बैक पॉसिबल है टुवर्ड्स आर एस वन। बट अगर कल का ये सेल ऑफ वाकई सीरियस है और मीनिंग रखता है हर्षदा, और हम बीस नौ सौ इक्यानवे के नीचे सेटल हो जाते हैं, देन याद रखिएगा बीस सात सौ सत्तर ट्वेंटी डेमा इज ऑन। तो स्क्रीन को ट्रेड कीजिए, Levels मैंने डिफाइन कर दिए। Same is the case with Nifty bank. कल हमने 650 पे यानी करीब छियालीस छह सौ पचास पे क्लोजिंग में क्लियरली कहा था ये खराब क्लोजिंग होगी, हम टेन डेमा को छूने जा रहे हैं, आप एग्जिट कर सकते हैं। मेरे पास शॉर्ट का तर्क नहीं था उस वक्त। परेशानी यह है कि H D F C bank strength दिखा रहा है। प्लीज डायरेक्टर साहब इसको स्किप करके एक बार H D F C bank लेके आइएगा। H D F C bank का प्राइस परफॉर्मेंस इतना खराब नहीं था। अब आइए उन कॉल राइटिंग के स्टेट्स पे। सैंतालीस पाँच सौ और अड़तालीस हजार की स्ट्राइक पे सबसे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग हुई है और सैंतालीस हजार के पुट एक साइजेबल ओआई होल्ड करती है। फिर यही कहूंगा, मेरे पास एक डिसाइसिव आउटलुक नहीं है, बट मैं लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करूंगा अगर करना है तो। लेवल लेके आइएगा। रेजिस्टेंस सैंतालीस पाँच सौ छियासठ सात सौ दस, इस ट्रेजेक्ट्री के जब तक नीचे है वीकनेस परसिस्ट करेगी, याद रखिएगा। जब तक इस लेवल के नीचे है परसिस्ट करेगी वीकनेस, इसके ऊपर न्यूट्रल हो जाइएगा या फिर ट्रेड लेंगे long, but as per the circumstances. इसके नीचे वीकनेस परसिस्ट करेगी, सेल ऑन राइज की आप Approach रख सकते हैं, बट अपने शॉर्ट ट्रेड्स को याद रखिएगा किसी भी सर्कमस्टेंसेस में आपको, प्लीज ये बेस की प्लेट गलत हो गई है, सैंतालीस हजार पे कवर करना है। बट याद रखिएगा सैंतालीस हजार अगर वॉलेट होता है तो छियालीस पाँच सौ यानी ट्वेंटी डेमा की ट्रेजेक्ट्री ओपन हो जाएगी। तो हर्षदा दोनों ही इंडस्ट्रीज पे आर एस वन आज क्रिटिकल है। माफी चाहूंगा बड़े बेस के लिए।
ओके, तो ये इनफैक्ट बड़े फॉल में बड़ा बेस ही आएगा और क्या होगा। वीरू ने बेसिकली कह दिया है कि अगर 21 230 के नीचे कंसिस्टेंटली हम ट्रेड करते दिखाई दें तब आप Nifty में बिकवाली करके चलेंगे। बाय का सिग्नल जब स्क्रीन पर दिखेगा तब आई थिंक उस पर हम बातचीत करेंगे। फिलहाल ओवरऑल मोड, माहौल, सेंटिमेंट जो है वो कुछ कुछ बिगड़ा सा है। चलिए।